इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं तब भी डॉक्टर की सलाह के बिना इसका सेवन बंधना करें और दवा लेते रहें। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में हलका उल्टी, पेट में दर्द, मिचली आना, सिर्द दर्द, और चक्कर आना शामिल हैं। अग अगर देर रोग, उच्च ब्लड प्रेशर और लिवर या किड्नी रोग था तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। अपने डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बता दे क्योंकि वे इस दवा को प्रभावित या इ अंस्पेशियों के दर्द, जलन और सूजन से कम अबधी की राहत के लिए किया जाता है। यह मस्तिश्क में कुछ ऐसे रसायनों को ब्लॉक करती है जिन से दर्द और बुखार उत्पन होते हैं। यह रूमेटोइड आर्थराइटिस और औस्टियो आर्थराइटिस जैसी बिमारियों में या डेंटल, दांत संबंधी सरजरी के बाद भी दर्द से आराम दिलाने में मदद कर सकता है। अधिक्तम फायदे के लिए इसे डॉक्टर के बताय दिशानिर देश के अनुसार ही लें। जरूरत से ज़्यादा खुराक या लंबे समय तक इसका सेवन ना क करें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है। आमतोर पर आपको सबसे कम पौवब वाली डोज लेनी चाहिए जो थोड़े समय के लिए सही धंग से असर करें। यह आपको रोजमर्रा के कामों को आसानी से करने में और एक बहतर जीवन जीने में मदद करेगा। डोलोनेक्स टैबल करने लगते हैं तो अपने डोक्टर से सलाह लें। डोलोनेक्स के सामान्य साइड इफेक्ट, उल्टी, पेट में दर्द, मिचली आना, सिर दर्द, चक्कर आना, डोलोनेक्स टैबलेट डीटी का इस्तेमाल कैसे करें। इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लि